नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं myfundamental. तो दोस्तों आपका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है और आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं Nazara technologies IPO के बारे में। तो दोस्तों बहुत ही स्ट्रेंज बिहेवियर इस आईपीओ में हमें दिखाई दे रहा है। अगर ये स्टॉक आपके पास अभी भी पड़ा हुआ है तो ये वीडियो ज़रूर देखिए, आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है, क्योंकि लिस्टिंग डे के दिन ऐसा बहुत कम होता है कि स्टॉक यहाँ पर आपको अपना लो बनाता हुआ दिखे और हाई भी बनाता हुआ दिखे और लोअर सर्किट पे ट्रेड करता हुआ दिखे। इस तरह की चीज़ें बहुत कम देखने को मिलती है। मैंने तो लास्ट टाइम कब देखी थी मुझे याद भी नहीं है। तो ये सिचुएशन आप देख सकते हैं, इवन कल्याण ज्वेलर्स में भी इस तरह की सिचुएशन नहीं थी। अगर आपने प्रॉफिट बुकिंग कर दी है फिर तो आपका वो फ़र्क ही नहीं पड़ता है, बट अगर आपने प्रॉफिट बुकिंग नहीं की है तो यहाँ पे चिंता का विषय ज़रूर बन जाता है। ट्रेडेड वॉल्यूम की अगर मैं बात करूं तो आप देख सकते हैं seventy four lakh twenty three thousand nine hundred seventy two shares अभी तक ट्रेड हो चुके हैं और अभी समय हो रहा है एक बज के तेरह मिनट और मार्केट क्लोज होने तक डाटा पूरी तरह चेंज होता हुआ दिखेगा। बट चिंता का कारण ये है कि यहाँ पे आप एक भी शेयर बेच नहीं पा रहे हैं। आगे की स्ट्रेटेजी हम डिस्कस करेंगे कि आगे हम क्या कर सकते हैं, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। तो दोस्तों इसका जो लो है वो आप देख सकते हैं one thousand five hundred, one thousand five hundred ninety two है और यहाँ पे ऑर्डर बुक आप देख सकते हैं, ऑर्डर बुक में एक भी शेयर आपको बाइंग क्वांटिटी में नहीं दिखाई दे रहा है। वहीं पे अगर मैं सेलिंग क्वांटिटी की अगर बात करूं तो seven lakh forty three thousand seven hundred ninety eight shares यहाँ पे आपको सेलिंग क्वांटिटी में दिखाई दे रहे हैं, यानी कि यहाँ पे कोई बायर ही नहीं दिखाई दे रहा है आपको। और अगर मैं percentage of deliverable quantity to traded quantity की अगर बात करूँ तो thirty seven point one eight percent की डिलीवरी जो है दोस्तों उठाई गई है, यानी कि लगभग लगभग सत्ताईस अट्ठाईस लाख शेयर्स जो है वो दोस्तों डिलीवरी पे उठाए गए हैं, लोग इसको घर लेके गए हैं। तो यहाँ पे देखना बहुत ही ज़रूरी है कि आगे की सिचुएशन क्या रहती है, बट जो करंट सिनेरियो हमें दिखाई दे रहा है वो बहुत ही वॉस्ट दिखाई दे रहा है। यहाँ पे मैं आपको बोलूँगा कि आप इसका लो ज़रूर फॉलो करें और आरएसआई जो, जो है वो टेक्निकल चार्ट में देखेंगे कि आरएसआई में कुछ चेंजेस आ रहे हैं या बिल्कुल लोअर एंड पे ट्रेड कर रहा है इसका आरएसआई। तो ये देखना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। और अगर ये शेयर आपके पास राइट now पड़ा हुआ है या फिर आपने इसको देखते हुए लगा लिया है, कोई भी फैक्टराइज चीज़ें हो सकती हैं, आपने राकेश झुनझुनवाला जी को देखा होगा या आपको लगता है आने वाले समय में अच्छा कर सकता है, कुछ भी रीज़न हो सकता है। बट एक चीज़ जो मैं आपको बता दूँ कि कोई भी आईपीओ, कोई भी आईपीओ जब वो फंडामेंटली अच्छा होता है या कुछ भी हो सकता है, बट वो जब कॉन्सॉलिडेट करता है तो बुरी हालत करता है, बड़ी हालत ख़राब होती है, कई कई महीनों तक कुछ भी नहीं मिलता है। इसलिए अगर आप इससे प्रॉफिट करके निकल सकते हैं तो ठीक है, वरना अगर आप लॉन्ग टर्म सोचेंगे तो वो बेटर रहेगा। और लॉन्ग टर्म भी एक प्रॉपर स्टॉप लॉस के साथ चलिएगा तो बेटर रहेगा, ये बात मेरी ध्यान में रखिएगा, प्रॉपर स्टॉप लॉस के साथ। अभी तो ये बिल्कुल फ्लैट सर्किट पे ट्रेड कर रहा है, बट आपको मैं बोलूँगा इस लो को फॉलो करिए, कल के दिन देखते हैं कि कैसा ओपन होता है। बट कल के दिन पाँच परसेंट से ज़्यादा लॉस मत झेलिएगा, ये मैं आपको पहले ही क्लियर कर देता हूँ। चाहे ये स्टॉक जहाँ मर्जी जाए, बट आपको पाँच परसेंट से ज़्यादा का लॉस इसमें नहीं झेलना है इसके लो से, ये बात का आपको डेफिनेटली ध्यान रखना है। और एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे जो सिनेरियो दिखाई दे रहा है ये प्रॉफिट बुकिंग है, क्योंकि आप मार्केट के सेंटिमेंट्स काफ़ी ज़्यादा ख़राब हुए हैं, उस कारण से आपको ये प्रॉफिट बुकिंग आती हुई दिखी है, जो चिंता का विषय है। खास करके हो सकता है रिटेल इन्वेस्टर्स यहाँ पे ट्रैप हुए होंगे और यहाँ पे इस तरह की चीज़ें आपको तभी दिखाई दे रही है जो बड़े प्लेयर्स हैं उन्होंने बल्क में यहाँ पे सेलिंग बनाई है और यहाँ पे आपको सेलिंग प्रेशर आता हुआ दिखा है। हमेशा रिटेल इन्वेस्टर्स के साथ होता है, बट काफ़ी सारे जो रिटेल इन्वेस्टर्स हैं वो ऐसे भी होते हैं जो अच्छे समय पे प्रॉफिट बुकिंग करके निकल जाते हैं। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।